कि दोस्तों तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि कुछ लोग को डाउट रहता है कि अगर ट्रांसफार्मर हमारे पास छोटा है तो उससे बड़ी बैटरी चार्ज हो पाएगी है नहीं आप देखिए 40S की बैटरी है ठीक है सोलर बैटरी है और यहां पर जो ट्रांसफार्मर है वह केवल मेरे पास मैंजीबं 5A ओट पुट दे पाएगा ठीक है 12.6 और अराउंड 13 वोल्ट तक तो अभी देखिए इतनी बड़ी बैटरी है मैंने CCS बैटरी को चार्ज कर रहा है जो चांसेस हैं जो हो सकता है वह यह है कि यह ट्रांसफार्मर गरम हो जाएगा अगर यह डैवनियम का है तो यह यह सकता है खराब हुजाना लेकिन अगर ही कॉपरल में है तो श्यादा भी होगा होगा और काफी हड्र हो सकता है बस selves है क्र चार्ज की यह काफी हीट जेल सकते हैं अब मैं दिखाता हूँ आप लोग को एक बार की मैं इसको कैसे चार्ज करा है यह देखिए मैंना ओन कर दिया तो इस तो बैटरी की वोल्टेज हमें दिख रही है इतनी बड़ी बैटरी के लिए क्योंकि इस ट्रांसफर्मर की तुन्ना में बैटरी काफी बड़ी हो जाती है देखिए 13.1 वोल्ट आ रही है इसे में ठीक है तो कि एक बैटरी की लगबब फुल चार्ज मारे जाएगी एंपियर थिरपन थिरी एंपियर ही जा रहे हैं जैसे इसके ग्रैविटी पूरी हो जाएगी 1250 या 1270 मतलब की ग्रैविटी मतलब की जैसे इसमें चार्ज शौट वीडियो रखते हैं और थोड़ी और नेक्स्ट वीडियो में और जानकारी आप लोग को देंगे इतनी वीडियो आपके अच्छे लगी हो चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें जोस्तों अब तक लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद है